नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। हमें उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। और गाइज आज हमारे पास है KTM Duke 200। जी हाँ गाइज, आज हमारे पास KTM Duke 200 है जो कि एक नेकेड स्पोर्ट बाइक है। और गाइज नेकेड स्पोर्ट की दुनिया में ये बहुत ही पावरफुल और बहुत ही खूबसूरत बाइक्स में से एक है। और गाइज ये बाइक लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, खास करके यूथ के बीच में। तो गाइज इस बाइक के बारे में हम आज आपको डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। और बहुत से गाइज ऐसे हैं जो कि इस बाइक को लेने का प्लान कर रहे हैं। तो गाइज आपके लिए ये वीडियो है, आप इसको पूरा देखिएगा क्योंकि हम आपको इस बाइक के बारे में आज पूरी डिटेल में जानकारी देने वाले हैं कि इसमें आपको क्या क्या नई चीजें देखने को मिल जाएंगी, प्राइस कितनी है, टॉप स्पीड कितना है, माइलेज कितना है, स्पेसिफिकेशन क्या है, स्पेक्स क्या है, ये सारी चीजें हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। तो गाइज वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और साथ ही साथ कहना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारे वीडियोस की अपडेट लगातार मिलती रहे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आमोद कुमार और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल राइडर AKB। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज अपनी तरफ से एक लाइक करिएगा, चैनल अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो गाइस सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसके कलर वेरिएंट के बारे में। तो गाइस इसमें आपको दो कलर वेरिएंट देखने को मिलेंगे। पहला कलर वेरिएंट जो कि आपके ठीक सामने है, ब्लैक और व्हाइट का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। और साथ ही गाइस इसमें आपको एक कलर और मिल जाएगा जिसमें आपको ऑरेंज के साथ ब्लैक कलर देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इसमें आपको दो कलर वेरिएंट देखने को मिलेंगे। तो आइए गाइज अब हम बात करते हैं इसके कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो गाइज हम फ्रंट से शुरू करते हैं। तो फ्रंट में जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, फ्रंट में आपको जो डिस्क मिलता है काफी बड़ी साइज मिलती है डिस्क की, 300 mm का डिस्क मिलता है। साथ ही साथ इसमें आपको सिंगल चैनल ABS का सपोर्ट मिलता है। जो फ्रंट टायर है गाइज उसमें आपको 110/70 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएगा। और गाइज इसके जो एलॉय व्हील है गाइज वो आपको ऑरेंज कलर के मिलते हैं, जिसकी वजह से जो इसकी खूबसूरती मिलती है गाइज वो आपको काफी ज्यादा बेहतरीन देखने को मिलने वाली है। जो फ्रंट सस्पेंशन दोस्तों आपको मिलता है वो आपको USD मिलता है, यानी अपसाइड डाउन फॉर्क का सस्पेंशन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 150 mm का ट्रेवल देखने को मिल जाता है। तो गाइज इसमें आपको जो ब्रेकिंग की क्वालिटी दी जाती है गाइज और जो सस्पेंस क्वालिटी दी जाती है वो आपको काफी ज्यादा बेहतरीन देखने को मिलने वाली है। उसके बाद गाइज आगे बढ़े तो इसके हेडलैम्प पे तो गाइज बताना चाहूंगा हेडलैम्प पे आपको 55/60 वाट का हेलोजन बल्ब देखने को मिल जाएगा। तो guys no doubt halogen bulb है तो इसकी जो विजिबिलिटी आपको मिलेगी वो काफी ज्यादा जबरदस्त देखने को मिलने वाली है। तो गाइज इसके हेडलैम्प पे आपको हेलोजन बल्ब मिलता है और वहीं इसके साइड इंडिकेटर्स में गाइज आपको LED bulb देखने को मिल जाएगा। तो गाइज इसका जो हेडलैम्प है वो आपको बल्ब वाला मिलेगा और जो इसका साइड इंडिकेटर है उसमें आपको LED देखने को मिल जाएगा। तो गाइज साइड इंडिकेटर्स तो KTM की सारी बाइक में आपको LED देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइज आगे बढ़ते हैं इसके लेफ्ट हैंडल बार के ऊपर। तो गाइज बताना चाहूंगा लेफ्ट हैंडल बार पे आपको low beam, high beam, passing switch, side indicator switch और साथ ही साथ हॉर्न स्विच मिल जाता है। और गाइज इसमें आपको बैक लाइट मिलता है, यानी जो पल्सर की जैसा कि बाइकों में आपको बैक लाइट मिलता है वैसा ही आपको इसके लेफ्ट हैंडल बार पे और राइट हैंडल बार पे आपको बैक लाइट देखने को मिल जाएगा। गाइज इसका जो मीटर कंसोल है वो आपको फुल्ली डिजिटल देखने को मिलेगा, जिसमें आपको odometer, tachometer, low fuel indicator, ये सारी चीज़ें आपको डिजिटल देखने को मिल जाएंगी। लगभग सारी चीज़ें आपको जो जो इसमें मतलब कि मीटर कंसोल में होना चाहिए गाइज वो आपको सारी चीज़ें आपको डिजिटल देखने को मिल जाएगी। तो गाइज बड़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल भी मिल जाता है। और गाइज ये है इसका राइट हैंडल बार जिसमें आपको इंजन क्विल स्विच मिल जाता है और साथ ही साथ सेल्फ स्टार्ट स्विच भी देखने को मिल जाता है। गाइज इसका जो फ्यूल टैंक है वो काफी ज्यादा मस्कुलर है, काफी प्रीमियम लगता है और इसके साइड में आपको duke 200 की स्टिकरिंग देखने को मिल जाएगी, तो काफी प्रीमियम लगता है। और गाइज अगर हम इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको 11 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएगा। तो गाइज इसके अगर हम माइलेज की बात करें तो माइलेज आपको 35 टू 40 तक का माइलेज आसानी से देखने को मिल जाता है, क्योंकि गाइज इसमें आपको FI system मिलता है तो इसकी वजह से आपको इसका माइलेज इतना बेहतरीन देखने को मिल जाएगा। गाइज अगर हम इसके सिटिंग कंफर्ट की बात करें तो सिटिंग कंफर्ट उतना भी ज़्यादा बेहतरीन मुझे नहीं लगा, क्योंकि इसकी जो कुशनिंग दी गई है गाइज पिलियन राइडर के लिए वो आपको हार्ड देखने को मिल जाएगी। जो राइडर है गाइज उसके लिए ठीक ठाक दी गई है, बट पिलियन राइडर की सीट जो दी गई है गाइज वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड कुशनिंग की गई है। उसके बाद गाइज अगर हम बात करें इसके टेल लैम्प की तो गाइज टेल लैम्प आपको फुल्ली LED देखने को मिलने वाला है। तो गाइज एक चीज़ का गौर कर लीजिएगा कि इसमें आपको LED के नाम पे पीछे का टेल लैंप और साइड इंडिकेटर्स चारों आपको ये LED देखने को मिलेंगे, बट दोस्तों इसका हेड लैंप आपको LED देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद गाइज अगर हम बात करें इसके रेयर सेक्शन में तो दोस्तों रेयर में जो आपको ब्रेक मिलता है वो आपको 230 mm का देखने को मिलता है, यानी डिस्क की साइज जो आपको मिलेगी 230 mm की मिलेगी। अगर हम इसके रेयर टायर की बात करें तो काफी चौड़ा टायर इसमें आपको मिलता है, 150/60 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम दोस्तों इसके रेयर सस्पेंशन की बात करें तो रेयर में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 150 mm का ट्रेवल देखने को मिल जाएगा। गाइस फटाफट बात करते हैं अब इसके इंजन के बारे में। तो दोस्तों बताना चाहूंगा इसमें आपको 199.5 cc का 4 stroke single cylinder liquid cooled engine देखने को मिलने वाला है। तो गाइस लिक्विड कूल्ड इंजन है तो नो डाउट इसके जो इंजन की हीटिंग की प्रॉब्लम है गाइस वो आपको बहुत ही कम देखने को मिलने वाली है। जो मैक्स पावर जनरेट होती है गाइस वो आपको 25 bhp का मैक्स पावर देखने को मिल जाएगा 10,000 RPM पे। और अगर हम इसके मैक्स टॉर्क की बात करें गाइस तो यहाँ पे आपको 19.5 न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क देखने को मिल जाएगा 8000 RPM पे। गाइस इस बाइक में आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाते हैं, यानी आपको ट्रांसमिशन में 6 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाएंगे, तो काफी बेहतरीन लगता है। और अगर हम गाइस इसके डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन में गाइस इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको 175 mm का मिलेगा। जो इसकी सीट हाइट मिलेगी दोस्तों वो आपको 810 mm की मिलेगी। तो गाइज एक चीज का गौर कर लीजिएगा कि इसकी सीट हाइट आपको काफी ज्यादा देखने को मिल जाएगी। तो गाइज जो शॉर्ट राइडर है अगर वो इस बाइक को लेने का प्लान कर रहे हैं तो गाइज एक बार उसकी टेस्ट ड्राइव लेने के बाद ही इस बाइक को लेने का प्लान कीजिएगा, क्योंकि शॉर्ट राइडर को दोस्तों इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि इसकी सीट हाइट काफी ज्यादा दी गई है।
जो इसका वेट है गाइज वो आपको 148 kg का मिलेगा, यानी लगभग 1.5 क्विंटल को टच करती है ये बाइक। तो गाइज आइए अब हम बात करते हैं लास्ट में इसके प्राइस के बारे में। तो दोस्तों बताना चाहूंगा इसकी जो एक्स शोरूम प्राइस है इलाहाबाद प्रयागराज में वो आपको 1,62,829 रुपए देखने को मिलने वाली है। और अगर हम इसके ऑन रोड कंप्लीट प्राइस की बात करें गाइस तो वो आपको 1,90,000 से 1,92,000 रुपए के बीच में देखने को मिल जाएगी। गाइस अब हम 1,90,000 और 1,92,000 रुपए की एक्सपेक्टेड प्राइस इसलिए बता रहे हैं कि आपकी एजेंसी किस जगह पे है गाइस, तो प्राइस थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है, इसकी वजह से हम आपको एक अनुमानित बताते हैं गाइस कि इसके अंदर में यानी 1,90,000 से 1,92,000 रुपए के बीच में आपको इस गाड़ी की ऑन रोड प्राइस देखने को मिल जाएगी। तो गाइस इससे आप अपना एक बजट सेट कर सकते हैं कि आपके बजट में ये बाइक है या नहीं है। तो गाइज ये थी इस बाइक के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जो कि मैंने आपको बताई। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो अपनी तरफ से एक लाइक करिएगा, चैनल अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। साथ ही साथ गाइज अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है या फिर आपका कोई डाउट है तो गाइज आप हमसे कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं। हमारी पूरी कोशिश होती है गाइज कि हम आपके सवालों का जवाब दें। तो गाइज मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। तब तक के लिए मेरे सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत।